Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to our channel. Class 10th 2025. अभी बहुत समय है, लेकिन 2025 में जो लोग बोर्ड एग्जाम्स देने वाले हैं, तो स्वागत है आप सभी का इस एकेडमिक ईयर के पहले वीडियो में। In this video we are going to discuss the whole road map. क्या महत्वपूर्ण है, क्या करना है, कैसे करना है, सारी चीजें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। देखो, आज इस वीडियो को आप जिस भी तारीख को देख रहे हैं, इस वीडियो में आज मैं आपके साथ में बहुत बेसिक चीजें डिस्कस करने वाला हूं, जो हम साल भर करेंगे। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, वो हर चीज बताऊंगा। बस शर्त यह है कि अगर आप आज इसको सुन रहे हैं और सुनने के बाद में आप इस पे अगर थोड़ा भी काम करते चलेंगे ना साल भर, तो I can promise you क्या कि क्लास 10th आपकी सबसे आसान क्लास होने वाली है। जितना जो हवा बनाया जाता है, डराया जाता है, बोर्ड एग्जाम है, वो तुम्हें बिल्कुल भी फील नहीं होगा। बट the thing is कि जैसा बता रहा हूं वैसे करते चलना है। अब क्लास 11th के बच्चे, मुझे पता है बहुत सारे क्लास 11th वाले ही देख रहे हैं, तो क्लास 11th वाले बच्चे तुम लोगों की एक जिम्मेदारी है, यहां तक देख लिया वीडियो तो सुनो मेरी, बहुत बहुत अच्छे से बात सुनो कि इस वीडियो को तीन अपने जूनियर्स के साथ में शेयर कर देना याद से, और शेयर करने के बाद में बोल देना सर टास्क डन, ठीक है। तो ये काम जरूर अच्छे से कर देना। सबके तीन तीन दोस्त तो होते ही ना, और एक जूनियर सीनियर वाला रिलेशन यही तो होता है कि आप जिस चीज से गुजर चुके हो आप अपना एक्सपीरियंस दूसरे को दे देते हो। तो आपको वही करना है जो क्लास 11th में आ चुके हैं, पास हो जाओगे, मुझे भरोसा है तुम पे पूरा, क्लास 11th में आ जाओगे। अपने तीन तीन जूनियर्स के साथ में वीडियो याद से शेयर कर देना। क्लास 9 के बच्चे देख रहे हैं तो तुम्हारे लिए भी इंपॉर्टेंट चीजें, क्लास 10th के रोड मैप की बात करें, लेकिन जो अब 9th में आए हैं उनके, उन्हें, उन्हें भी बताने वाला हूं कि उनके लिए हम साल भर क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं। शुरू करते हैं कहानी, शुरू करते हैं। आप यहां पे हो, आज खड़े हो बैठे हो मायने नहीं रखता है, यहां तक जाना है, हमें बोर्ड एग्जाम देना है। अब देखो एक चीज बता दो बड़ी इंटरेस्टिंग सी, क्या हो रहा है ना, 9th पास करके 10th में आ गए हो, 10th में नहीं भी पढ़ोगे कुछ भी करोगे तो भी वो बोर्ड एग्जाम जब होना है वो तब होके रहेंगे। मतलब ये समय का चक्र है, वो अपनी गति से चलता रहेगा, होले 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 आगे बढ़ता रहेगा, तुम बढ़ो या ना बढ़ो। तो क्यों ना फिर अब साथ में बढ़ी जाए, क्योंकि पॉइंट ये ना, देखो इस पॉइंट पे हो, इस पॉइंट तक जाना है, तो ऐसा तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं कि तुम यहीं बैठे रह जाओ, ठीक है। समय अपनी गति से चलता रहेगा, महीने निकलते रहेंगे, हाफ ईयरली होगा, यूनिट टेस्ट होंगे, बोर्ड एग्जाम भी होंगे, करना तो पड़ेगा, ठीक। इस चीज को अपने दिमाग में क्लियर बैठा लो। अगर तुम ये सोच रहे हो नहीं कोई तरीका है, कोई मैट्रिक्स को स्केप करके हम निकल जाएंगे, बोर्ड एग्जाम देंगे ही नहीं, तो भाई एग्जाम तो देना पड़ेगा, साल भर इस जर्नी को जीना तो है, तो मुस्कुरा के साथ मिलके करेंगे, ठीक है, साथ मिलके करेंगे। तो सवाल वही आएगा तुम्हारे मन में, कैसे, क्या कि कैसे करेंगे, ठीक है। पॉइंट ये है कि कैसे करेंगे, इस पूरी जर्नी को कवर कैसे करेंगे। तो मैं एक चीज बोलूंगा क्या कि आसानी से करेंगे और साथ मिलकर करेंगे, बिल्कुल भी प्रेशर नहीं लेना है। मैं again I am focusing on that thing कि क्लास 10th board exam है, बहुत खतरनाक होती है, क्या होगा तुम्हारा, कैसे करोगे, बारह घंटे चौदह घंटे पढ़ना पड़ेगा, सब सब फिजूल की चीजें हैं। साल के शुरू से अगर तुमने हंसते खेलते रोज एक घंटा दो घंटा भी पढ़ लिया ना, जितना जितना जैसे जैसे बात करते चलेंगे, जैसे जैसे डिस्कस करते चलेंगे, चिल मोड में एकदम अगर कर लोगे तो आई कैन प्रॉमिस यू कि बोर्ड एग्जाम जब दोगे ना तो तुम्हें ऐसा लगेगा ये भी कोई एग्जाम होता है, ठीक है। Believe me, just believe me, हंसते खेलते हुए पूरा समय निकाल देंगे। द थिंग इज कि शुरुआत से शुरू कर देना बस। वही चीज एग्जाम के एक दिन पहले आपके सीनियर से पूछना, एग्जाम के एक दिन पहले जब सुबह एग्जाम देने जाओगे ना तब भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं हम, मैं तब तक साथ नहीं छोड़ूंगा तुम्हारा। बट द केस इज कि उतना लोड क्यों लेना है, जैसे भी आगे और कुछ पॉइंटर्स डिस्कस करेंगे कि क्यों जरूरी है कि हम शुरू से पढ़ना शुरू करें, ठीक है। तो कैसे करेंगे, अगर वो तुम्हें डर है तो वो डर को स्वाहा कर दो, क्योंकि हम आसानी से करेंगे, साथ मिलकर करेंगे। अब जब साथ मिलकर करेंगे तो यहां पे एक मंत्र दे रहे हैं हम तुम्हें, ठीक है। ये तुम्हारा गुरु मंत्र हो गया। क्या गुरु मंत्र ये हो गया कि together we can and we will, ठीक है। जब बोर्ड एग्जाम दे दोगे उसके बाद में आके बताना yes sir we did it, ठीक है। तो साथ मिलकर कर लेंगे। तो इस चीज का मैं तुम्हें आश्वासन दे रहा हूं, ठीक है, इस चीज का मैं तुम्हें प्रॉमिस कर रहा हूं, ठीक है। तिलक लगा के तुम्हें मैं बैच विदाई 4.0 बना दे रहा हूं, क्या कि together we can and we will, ठीक, साथ मिलकर कर लेंगे। अब class 10 में किन किन चीजों का ध्यान रखना रहेगा आपको, पूरा रोड मैप जो मैं बता रहा हूं। देखो आ, मैं आपको यूट्यूब पे भी पढ़ाऊंगा, ठीक है, Nexttoppers में हमारा बैच भी स्टार्ट हो गया है, वो सारी चीजें तो है, ठीक है। लेकिन उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पार्ट ये रहेगा कि किन किन चीजों को ध्यान में रखते हुए हमें आगे बढ़ना है class 10th में। तो पहली चीज क्या है, पहली चीज है कंसिस्टेंसी। हम अभी अभी हो सकता है बहुत सारे बच्चों के नाइन्थ के एग्जाम हो गए हो, टेंथ स्टार्ट कर दिया हो, और बहुत सारे बच्चों के अभी एग्जाम स्टार्ट ही ना हुए हो, ये भी हो सकता है, दोनों पॉसिबिलिटी है। अब मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि हमारे पास पूरा एक साल का रनवे है। मार्च में इस वीडियो को देख रहे हो आप, तो अप्रैल से लगा के अगले मार्च तक पूरे पूरे बारह महीने हैं आपके पास। अब बोर्ड एग्जाम का सिलेबस इतना है कि चार दिन में पूरा कंप्लीट कर देते हैं गैप डेज में, ठीक है, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से कर देते हैं। तो चार दिन में पढ़ेंगे सर, साल भर मस्ती करते हैं, वो भी करना, खूब मस्ती करना साल भर, लेकिन साल भर थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना, वो चार दिन के बराबर का साल भर थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना, ठीक है। तो वो consistency is the most important thing. Again I am telling you, आपके पास में साइंस भी होगा, मैथ्स भी होगा, एसएसटी भी होगा, इंग्लिश भी होगा, हिंदी भी होगा, संस्कृत भी होगा, आईटी भी होगा, जो जो भी सब्जेक्ट्स हैं, हर सब्जेक्ट को थोड़ा थोड़ा समय देना, बहुत ज्यादा समय नहीं देना। ऐसा नहीं कि दस घंटे पढ़ रहे हैं, यूपीएससी का एग्जाम नहीं दे रहे हो तुम, बोर्ड एग्जाम देना है, ठीक है, लप्पू सा एग्जाम होगा, लेकिन दी थिंग इज कि कंसिस्टेंटली बस सब्जेक्ट को पढ़ते रहना, जितना पढ़ रहे हो उतना रिवाइज कर लेना, जो सामने टास्क आ रहा है उसकी तैयारी कर लेना, हर एक यूनिट टेस्ट में क्या कोशिश करना कि तुम अपना बेस्ट दे के आ जाओ, क्लास में जो लेक्चर्स दिए जा रहे हैं उन लेक्चर्स को बहुत अच्छे से अटेंड कर लेना, क्लास में नहीं भी पढ़ रहे हो तो I am there, ठीक है। तो कंसिस्टेंटली बस करते रहना, ऐसा नहीं कि एक महीने तक किताबों में क्या है धूल जम गई है पन्ने नहीं पलटे, रोज बस पढ़ते रहना थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अब उसके बाद में क्या होगा कि अभी जो रोज पढ़ता रहना थोड़ा थोड़ा बोल रहा हूं ना, तो इसलिए मत करना कि मैं बोल रहा हूं, इसलिए मत करना कि तुम्हें नंबर लाना है बहुत सारे, इसलिए मत करना कि पेरेंट्स का प्रेशर है, वो सेल्फ ड्रिवन होना चाहिए। मतलब देखो, कोई भी सब्जेक्ट अच्छा या खराब नहीं होता है, आसान या कठिन नहीं होता है। टीचर अच्छे होते हैं या टीचर खराब होते हैं। मैं टीचर होकर ये बोल रहा हूं, क्यों? क्योंकि ये मेरी जिम्मेदारी होगी कि अगर मैंने तुम्हारे अंदर वो प्यार इंस्टिल नहीं कर पाया सब्जेक्ट के लिए तो एज ए टीचर मैं फेल हो गया, ठीक है। तो मैं पूरा प्रयास करूंगा कि तुम्हें सब्जेक्ट से मोहब्बत करवा दूं। अब जैसे मेरा सब्जेक्ट एसएसटी है तो I will try my best. Point being कि जब एक बार तुम्हें उस सब्जेक्ट से मोहब्बत हो जाएगी ना, तो फिर तुम्हें उस सब्जेक्ट के पास खुद आना होगा। वो सेल्फ ड्रिवन होना चाहिए कि यार आज पढ़ लेता हूं थोड़ा सा, दो चैप्टर ही पढ़, मतलब दो पेजेस ही पढ़ लेता हूं, लेकिन पढ़ लेता हूं। तो वो सेल्फ ड्रिवन अप्रोच लेके चलना, ठीक है। कोई प्रेशर लेके मत पढ़ना। आप बोल रहे हो सर ये रोड मैप कैसा जा रहा है, समझ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको वही चीज बता रहा हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नाइन्थ से टेंथ में आ रहा हो तो आपको इस पॉइंट पे पता होना चाहिए, और जो साल भर हम करेंगे कि कंसिस्टेंटली पढ़ेंगे, और इसलिए नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मैं पढ़ा रहा हूं, इसलिए नहीं पढ़ेंगे टीचर्स ने बोला या पेरेंट्स ने बोला है, इसलिए पढ़ेंगे क्योंकि खुद पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, खुद पढ़ना चाहते हैं। फिर क्या है, अब कैसे पढ़ना है, ठीक है, कैसे पढ़ना है सर, तो बहुत सारी अप्रोच है, हर एक चीज मैंने यूट्यूब पे पढ़ा दी है, आपको सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ बता के रखा है, फाइन। हर एक चीज आपको पूरे रिसोर्सेज अवेलेबल है, और मैं साल भर तुम्हें गाइड करूंगा। हर महीने रोड मैप वीडियोस आएंगे, जैसे आपके सीनियर्स को आए थे, जैसे आपके जूनियर्स को भी मिलेंगे, क्लास नाइन्थ वालों को भी पोल सेशंस होंगे। मैं आपको बताते रहूंगा कि ये चैप्टर कंप्लीट कर लो यहां तक, तो टाइमली हम सिलेबस भी कंप्लीट करेंगे, टाइमली रिविजन्स भी होंगे, सारी चीज होगी, मैप वर्क भी करेंगे। पर, पर केस क्या है, केस ये है कि वो, वो पूरी प्लानिंग करना होगी। कैसे करेंगे, साथ मिलकर करेंगे, आसानी से करेंगे, ठीक है। तो वो प्लानिंग भी करेंगे, एक वो डिसिप्लिन जरूरी होता है। अब देखो क्या होता है, मैंने बोल दिया, अब मैं देख तो नहीं पा रहा हूं ना तुम्हें, वो तो तुम्हारी ईमानदारी पे कि जैसा मैं बोल रहा हूं वैसा कर रहे हो कि नहीं। इसके लिए दूसरा अल्टरनेटिव ये भी कि अपने आप को बांध लो। कैसे बांध लो, ऐसे हाथ पैर नहीं, मतलब एक डिसिप्लिन के लिए एक शेड्यूल में बांध लो। तो वो आप किसी बैच के थ्रू भी कर सकते हो, बैच के थ्रू नहीं करोगे तो यूट्यूब से भी हो सकता है, लेकिन बैच के थ्रू कर लोगे तो एक मेमोरी क्रिएट हो जाएगी, साल भर का साथ हो जाएगा। कौन सा बैच, तो आरंभ बैच जो है ये हमने स्टार्ट भी कर दिया, जिसमें आपका, आपके सारे सब्जेक्ट्स, आपके शोभित भैया आपको मैथ्स पढ़ाएंगे, prasant bhaiya sst पढ़ाएंगे और मैं पढ़ाऊं, prasant bhaiya साइंस पढ़ाएंगे और मैं पढ़ाऊंगा एसएसटी, ठीक है। तो ये इस तरह से हम क्या करने वाले हैं, इस आरंभ बैच में पूरा का पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट करवाएंगे, जिसके एनरोलमेंट स्टार्ट हो गए, कुछ सीट्स और बची है। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आप ये चाह रहे हैं कि आप एक प्लान तरीके से डिसिप्लिन वे में रेगुलर क्लासेस कर ले, तो आप आरंभ बैच में एनरोल कर सकते हैं। लिंक्स वगैरह सारी डिस्क्रिप्शन में है, उसके बारे में और जानना है तो Nexttoppers के हमारे चैनल पे सब कुछ बता दिया है, ठीक है। तो आपको यह ध्यान रखना होगा कि वो प्लान करके डिसिप्लिन वे में आपको क्या करना है, साल भर कंसिस्टेंटली सेल्फ ड्रिवन तरीके से पढ़ना है। और द लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कुछ भी काम करते हैं ना, जब तक उसके पीछे पर्पस समझ नहीं आता तो हमें यह समझ नहीं आता कि हम वो काम क्यों कर रहे हैं। तो पर्पस ढूंढ लेना, पर्पस नहीं ढूंढ पा रहे तो मैं तुम्हें पर्पस याद दिलवाता हूं। आंख बंद करो, ये इमेजिन करो कि आज आप, आप टेंथ में आए हो, साल भर आपने कंसिस्टेंटली सेल्फ ड्रिवन तरीके से एक डिसिप्लिन वे में पढ़ा है, ठीक है, और आज आप एग्जाम दे के आए हो और आपको वो फील हो रहा है कि साल भर जो मेहनत करी थी वो वर्थ it है। क्यों? क्योंकि इतनी मेहनत के बाद में जो आप परिणाम दोगे, जो रिजल्ट दोगे, उस रिजल्ट से आपके माता-पिता कितने खुश होंगे, आपकी आंखों में खुशी के आंसू होंगे। क्यों? क्यों? क्योंकि आपने अपना बेस्ट दिया है।
आप अपने आप को ग्रो करे हो, आप अपने आप में इवॉल्व हुए हो, ठीक है। और ऐसा नहीं कि लक्ष्य सिर्फ ये होना चाहिए कि दसवीं में नंबर ले आए, ठीक है, कितना कुछ सीखेंगे हम। क्यों? क्योंकि एक लर्निंग प्रोसेस है ना, it's not about just books और subjects, it's all about life. तो वो करना है, एक पर्पस ढूंढ के जाना है कि यार मैं साल भर मेहनत करूंगा तो उससे मैं अपने माता पिता को गर्व महसूस करवाऊंगा, खुद को गर्व महसूस करवाऊंगा। ये अपने आप में एक माइलस्टोन होगा कि मैं ठान लूं तो मैं कर सकता हूं या कर सकती हूं, ठीक है। तो वो पर्पस लेना, सब एक एक पर्पस। ये वीडियो देखने के बाद कुछ मत करना, चिल मोड पे एकदम बैठना और सोचना क्या कि अगर मैं साल भर अच्छे से अपने आप को डिसिप्लिन तरीके से सिर्फ एक लक्ष्य की तरफ लेके चल रहा हूं कि मेरे को एकेडमिक्स में अपना बेस्ट देना ही, रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कितने नंबर आ रहे हैं, क्या है क्या नहीं, तो तुम ये देखोगे कि आज तुम जिस पॉइंट पे हो ना, नाइन्थ जैसी भी गई होगी, लेकिन तुम अपने आप में 360 डिग्री चेंज महसूस करोगे। तो वो चीज ध्यान रखना, ठीक है, वो चीज ध्यान रखना। स्टार्टिंग पॉइंट ये है, ठीक है। टारगेट हमारा सिंपल है क्या कि हमें बोर्ड एग्जाम तक लग के साथ मिलके थोड़ा थोड़ा मस्ती मजाक में हंसते खेलते बहुत कुछ मेमोरीज क्रिएट करते हुए सीखना है, ठीक है। ये लक्ष्य है और ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, लेकिन बिलीव मी ये रास्ता बहुत मजेदार होने वाला है। शर्त है कि साथ चल सको तो बताओ, क्यों? क्योंकि मेरी तो गाड़ी शुरू होने वाली है, ठीक है। तो ये पूरा रास्ता हम साथ मिलकर तय करेंगे and believe me this is going to the most memorable year of your life, क्योंकि इसके बाद तो वही रैट रेस चालू हो जाएगी, इलेवेंथ है, करियर है, ये वो। तो इस साल को दिल खोल के जीना और अपने अंदर एक सेंस ऑफ प्राइड लाना कि मैं ठान सकता हूं तो सब कर सकता हूं या कर सकती हूं, ठीक है। तो this was all about, I am really excited for this journey, I hope you people are also excited. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए साइन ऑफ करता हूं। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.